नमस्कार, मैं हूं रवि शर्मा और आप देख रहे हैं First Byte.tv की खास पेशकश साक्षी के बाद दीक्षा। साक्षी के बाद एक और नया नाम आ गया, दीक्षा अग्रवाल का। दिशा प्रयागराज के पूर्व डिप्टी मेयर व भाजपा के वरिष्ठ नेता मुरारी लाल अग्रवाल की पोती है। ऐसी घटनाएं समाज में भरी पड़ी हैं। ऐसा भी नहीं है कि ऐसा पहली बार हो रहा है जब घर से भागकर किसी ने अन्य जाति के युवक को अपनाया है। समाज में हालांकि इसे लेकर विरोधाभास और टकराव, जो कि कई बार हिंदू मुस्लिम की खाई तक पैदा कर देता है, होते रहे हैं। लेकिन यहां हम बात कर रहे हैं भारतीय सरोकार में भारतीय संस्कृति की। हम सवाल कर रहे हैं उन हालात पर जब एक बाप या फिर एक दादा का यह कहते हुए दर्द आंखों के रास्ते छलक जाता है कि 24 साल जिसे लाड़ प्यार में पाला, उसने एक ही पल में उन्हें विलेन बना दिया। और जो व्यक्ति लाइफ में 3-4 साल पहले आया या कुछ समय पहले आया, वह आज उसका हीरो बन गया। इस दर्द से सामना किसी का भी हो सकता है, चाहे वह हिंदू हो, मुस्लिम हो या फिर अन्य किसी भी जाति संप्रदाय से। बाप व परिवार के इस दर्द को जातीय पैमाने में रखकर नहीं तोला जा सकता। साक्षी ने बालिग होते हुए जो किया वह उसका संविधान में प्रदत्त अधिकार है, लेकिन यह भी तय है कि उसने अपने परिवार, सामाजिक प्रतिष्ठा और लाड़ प्यार को न सिर्फ पलीता लगा दिया, बल्कि अन्य युवतियों को भी एक नया रास्ता दिखा दिया।
किस माँ बाप की इच्छा नहीं होती कि उसकी बेटी की शादी उनसे बेहतर परिवार में ना हो। बेटी का जन्म होते ही एक बार की चेहरे पर आए तनाव के बादल कुछ ही पल में छट जाते हैं और वो बच्ची देखते ही देखते परिवार की आंखों का तारा बन जाती है। कहते हैं कि परिवार में जो काम बेटा जबरन नहीं करवा पाता, बेटी उसे अपनी प्यारी सी एक मुस्कान से करा देती है। किसी का दिल पिघले या ना पिघले, बाप का दिल बेटी की मुस्कान पर मुस्कुरा देता है। बेटी के चेहरे पर आई खुशी की झलक बाप के दिल में उतर जाती है और वो संतुष्ट हो जाता है कि वो उस बेटी का बाप है। जब वो कुछ अच्छा करती है तो दिल से आवाज निकल ही जाती है कि हमारी बेटी छोरों से कम है के। ये वो डायलॉग है जिसने आमिर खान की फिल्म दंगल को सुपरहिट बना दिया और इसे देखते हुए पिताओं के चेहरे पर सुकून और खुशी बिखर गई। कुछ के आंसू भी निकल आए। ये वो एक भाई और बाप ही हैं जो गुनगुनाते हैं, देख सकता हूं मैं कुछ भी होते हुए, नहीं मैं नहीं देख सकता तुझे रोते हुए। हर बाप का सपना होता है कि सफेद घोड़े पर सवार राजकुमार आएगा और उसकी परी सी बेटी को अपने महल में ले जाएगा। लेकिन समाज में जिस तरह का ताना बाना बुना जा रहा है, या उससे एक बाप, एक भाई और एक माँ के सपने चकनाचूर हो रहे हैं। अगर देखा जाए तो घर से भागकर शादी करने वालों की संख्या में पिछले कुछ दशकों से बहुत तेजी आई है।
जहां तक बात sakshi की है तो उसे बालिग होते हुए अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार संविधान ने दिया है। अदालत भी इसकी इजाजत नहीं देता कि किसी भी युवती अथवा युवक की शादी जबरन किसी से कराई जाए। ऐसे युगलों को सुरक्षा प्रदान करना भी पुलिस का दायित्व है और इसका बेहद हद तक पालन भी किया जाता है। घर से भागने के ज्यादातर मामलों में युवती के परिजनों द्वारा बहला फुसला कर भगा ले जाने अथवा अपहरण की रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है। पुलिस भी हाथ धोकर युगल के पीछे पड़ जाती है। पकड़े जाने पर युवती को नारी निकेतन और युवक को रेप जैसी संगीन धारा लगाते हुए जेल भेज दिया जाता है। इसके बाद चलती है कोर्ट कचहरी। कई मामलों में ऐसा भी हुआ है जब बरामद युवती ने युवक के खिलाफ ही बयान दिए हैं, जबकि कई मामलों में युवती उस परिवार के साथ ही रहने की जिद पर अड़ी रहती है। अदालतें ऐसे मामलों से भरी पड़ी हैं, कुछ इस तरह कि ये घटनाएं आम हो गई हैं और आस पड़ोस के अलावा किसी का ध्यान इन पर नहीं जाता और कोई हो हल्ला नहीं होता, बशर्ते वहां हिंदू मुस्लिम जैसा समीकरण न बन रहा हो।
sakshi का मामला इसलिए चर्चा में आया क्योंकि इसकी शुरुआत ही sakshi ने की। अपने वीडियो वायरल करते हुए उसने पिता, भाई और अंकल को चेतावनी भी दी। यहां तक बोला कि अगर मेरे सिर से पानी ऊपर चला गया तो राजीव अंकल का पूरा परिवार जेल के पीछे होगा। जो sakshi ये दावा कर रही है, घर में उसे बराबर नजरअंदाज किया जाता था, वो वीडियो में अपने उस परिवार पर दहाड़ रही है जिसने बेहद लाड प्यार से उसे पाला है, जिसने हर नाज नखरे उसके उठाए हैं। यहाँ पर हम बात किसी जाति, धर्म या ऊंच नीच अथवा आर्थिक रूप से मजबूत या कमजोर की नहीं, अपितु बात कर रहे हैं तार तार होते एक रिश्ते की। समझा जा सकता है कि उस बेचारे पिता का दर्द जो सिर्फ यही कह सकता है कि अब तुम जहां भी हो खुश रहो। कल्पना की जा सकती है कि जिस बाप ने स्वाभिमान में अपना सिर कभी ना झुकाया हो और उसका क्षेत्र में अपना अलग दबदबा हो, वो आज सिर उठाकर चल भी नहीं सकता। चेहरे पर असीम दर्द छलक रहा है। वो चैनल पर आग्रह कर रहा है कि वो उस बेटी से बात तक नहीं करना चाहता जिसने समाज में उसकी छवि को तार तार कर दिया।
अब इसके बाद बारी आती है प्रयागराज की दीक्षा अग्रवाल की। दीक्षा प्रयागराज के पूर्व डिप्टी मेयर व भाजपा के वरिष्ठ नेता मुरारी लाल अग्रवाल की पोती है। राजनीतिक परिवार में जन्मी दीक्षा ने गैर बिरादरी के युवक से घर से भागकर शादी कर ली है। यहां तक वैसा ही है जैसा अन्य मामलों में भी होता है, लेकिन अलग क्या है? अलग यह है कि जो बात केवल सीमित दायरे में थी वह हर दायरे से बाहर हो गई। हालांकि दीक्षा ने sakshi से संभवतः सीख लेते हुए थोड़ी शालीनता बरती, लेकिन वह जो बोल रही है साफ नजर आ रहा है कि उसे कोई डिक्टेट कर रहा है। वह पढ़कर वकील वाली भाषा बोल रही है। उसने भी अपने व अपने नए परिवार की सुरक्षा की बात कही है। हालांकि उसके दादा मुरारी लाल का कहना है कि दीक्षा का किडनैप किया गया है, उससे जबरन बुलवाया जा रहा है, जो कि वीडियो को देखकर लगता नहीं है। हाँ, पूर्व मेयर का यह सवाल वाजिब है कि 24 साल जिसे लाड़ प्यार से पाला, आंखों पर बैठाया, उसने आज एक पल में ही उन्हें विलेन यानी दुश्मन बना दिया।
और जिसे वह हाल फिलहाल में ही मिली है, वह आज उसका हीरो हो गया है। यह दर्द दादा, पिता, भाई, बहन और मां का भी है। मुरारी लाल का यह बयान भी सामने आया है कि वह दीक्षा से मिलना चाहते थे, प्रशासन ने भी मिलवाने के लिए कहा, लेकिन ऋतुराज के परिवार ने उन्हें दीक्षा से नहीं मिलवाया। ऋतुराज से दीक्षा ने शादी कर ली है। एक के बाद एक तेजी से कुछ समय में ही ये दो मामले वायरल होने के बाद यह तय है कि अब और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए हम तैयार रहें। आज के लिए बस इतना ही। सामाजिक ताने बाने के इर्द गिर्द बनी खबरों पर रहेगी हमारी नज़र और देखते रहे First Byte.tv. नमस्कार।